हेलो एविवन आप सभी का स्वागता मेरे यूटूब चैनल में देफियर आज मैं बात करने जा रहा हूँ देल बैचारा नाम की फिलिम की जो जस रिसेंटली होट स्टार में रिलिज हुई है इस फिलिम को देखने के लिए आपको कोई भी चार्जेस देने की जरुवत नही काफी जदा मलब यह फिलिम एक स्पेशल फिलिम है जिसकी बज़े से इस फिलिम के लिए हॉट स्टार वालों ने यह डिसाइड किया है कि अगर आप में नहीं भी हुए तो भी आपके लिए कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे और आप इसे फ्रीली इंजॉय कर सकते हो त कहानी की शुरुवात में किजी नाम की एक लड़की से इंटर्यूस होते हैं जिसे थायरड का कैंसर था अब यहाँ पर किजी को बचपन से ही कैंसर होनी की बज़े से वह हमेशा लोनली रहा करती थी और उसका कोई भी दोस नहीं था और तब उसके दोस्त थे तो सिव उसक ऐसा लगता था कि यह गाना उसी के लिए बनाया है बिकोज यह उसकी भी लाइफ एक इनकंप्लीट वे से ही चल रही है अब एक दिन के जब अपने कॉलेज में जाती है तब उसकी मुलाकत मैनी नाम के एक लड़के से होती है जिसका पूरा नाम था इमैवल राच कुमार अब यहाँ पर उसका जो पूरा नाम है वो मैं नहीं बता सकता बिकोज काफी लंबा नाम है जिसकी बज़र से उस नाम को बताते हैं मेरे ही पसिने चुट जाएंगे So hence मैंने ये डिसाइड किया है कि हम सब उसे मैनी ही बुलाएंगे अब यहाँ पर मैनी जो था वो एक इंजोईंग बंदा था जहाँ पर ओ काफी ज़दा अप्टिमेस्टिक था और उसके ज़दा अच्छा गिसम पा था और काफी ज़दा इंजोईबल था जहाँ पर ओ कि से ग्रसी थे और उन्हें Cancer kancer को हरानी के लिए Y una vishn देनी के स्प्रोग्राम को शुडू किया गया था। इसी वज़े से किज्दी उस program में जाती है जहां पर उसकी मुलाकाथ मैनी से होती है अब यहां पर मैनी से जब पूछा जाता है कि आखिर उसका क्या सपना है जहां पर मैनी ये कहता है कि उसे JP के साथ काम करना है और मैनी का एक दोस भी था जिसका नाम था JP जो एक डिरेक्टर बनना चाहता था और उसे भी I.CANSER था अब यहाँ पर मैनी अपनी प्रॉब्लम बताता है और कहता है कि मैं JP के साथ काम करना चाहता हूँ और मेरी यही आखरी खवाईश है Actually मेरे leg cancer की बज़ा से मेरे legs को काटा गया था बट मुझे artificial legs के बाद मैं काफी ज़दा अच्छा मैसुस कर रहा हूँ और इसी enjoyable के साथ मैं अपनी life को जीना चाहता हूँ अब यहाँ पर JP जो था वो काफी ज़दा खुश था और उसे असन मैनी को पाके वो और भी ज़दा खुश था और मैनी जो था वो कीजी से इसी बज़र से flirt कर रहा था बिकॉस मैनी कीजी के साथ काम करना चाहता था इसी बज़र से वो कीजी को छोड़ने के इरादे से उसे अपनी फेवरेट जगा पे लेकर जाता है जो एक्चुली लेक साइड की जगा थी अब यहाँ पर लेक साइड में ही वो कीजी से पूछता है कि क्या तुम मेरे फिल्म में काम करना चाहोगी क्या जहाँ पर वो यह कहती है कि मैं तुम्हारे फिल्म में काम नहीं करना चाहती बिकॉस मेरी अलरेडी लाइफ काफी ज़दा बोरिंग है इसी कासब मैं और भी ज़दा लाइफ को बोरिंग नहीं करना चाहती अब यहाँ पर किजी जो है वो एक सॉंग को सुनती है जो अभिमन्यू का सॉंग था और तब वो सॉंग को सुनने के बाद वो मैनी को भी सॉंग को सुनवाती है जहाँ पर मैनी इस सॉंग को सुनने के बाद ये कहता है कि ये काफी ज़दा boring है और इस song को सुनने साथ अच्छा मैं honey sing के rap ही सुन लो चाहापर इस song को सुनने के बाद किजी भी काफी ज़दा परेशान होती है मतलब मैनी का ये response कर वो काफी ज़दा परेशान होती है और तब वो मैनी से ये कहती है कि अगर तुमने इस पूरे अल्बम को सुना तब ही मैं तुमारी इस फ्लिम में काम करूंगी जहापर मैं निराद के समय इस पूरी अल्बम को सुनता है और सुबह किजी से ये कहता है कि मुझे सिंगर काफी ज़दा पसंद है इसकी incomplete lyrics के बज़र से मुझे काफी ज़दा पसंद है और मैं इससे यही सवाल करूंगा कि आखिर इंकंप्लिट क्यों है जहाँ पर किजी भी इस बात को यही जोचती और कहती है कि शायद उसे कुछ तो भी दूख होगा जिसकी बज़र से उस एक eye cancer होता है जिसकी बज़र से उसने अपनी दोनों आखे गवादी थी और वो complete अंधा हो चुगा था पर फिर भी वो इस फिल्म को continue करना चाहता था बिकॉस मैनी ने उसे एक motivation दिया था और धीरे-धीर मैनी और किजी के बीच का भी relationship काफी ज़दा सुधरने लगा था जह जो उसका mail address पता चला है और मैंने उसे जल्दी mail भी कर दिया है जहाँ पर उसे अभी मन्यू का mail भी मिलता है और तब उस mail का reply सुनते वक्त वो काफी ज़दा खुश होता है और इसके बारे मैं किजी से कहता है जहाँ पर किजी इस mail को पढ़ती है और तब इस mail को पढ़ने के बाद उसे ये बात पता चलती है कि actually जो song अभी मन्यू ने लिखा था वो उसने जान बुचकर incomplete छोड़ा था because उसे complete करना एक बहुत गड़ी गलती हो जाती जिसकी बज़े से वो से complete नहीं कर पाया अब उसके इस answer से किजी काफी ज़दा unsatisfied थी जिसकी बज़े से किजी भ और पारे में बात करती है जहाँ पर मैंने भी काफी ज़दा कुछ था और तब वो इन दोनों की पैरिग ज़ने की बात कर रहा था अब यहाँ पर पैरिज की किजी के माम कीज़े काहिशान होते है और वो डॉक्टर्स की help लेते है जहाँ पर डॉक्टर्स भी उसे यहीं कह रहे थे कि अगर तुम्हारी लिए काफी जदा रिस्क्फल हो सकता है जिसकी बज़से तुम्हें स्ट्रिप में ना ही जा तो अच्छा है जहाँ पर कि इस जी काफी जदा जित करती है और तब ही उसे शाम के समय एक अटक आता है और यह अटक था कैंसर अटक अब यहाँ पर इस अटक के आने की बज़से कीजी को अच्छानक से हॉस्पिटल ले जाया जाता है जहाँ पर उसका पैरिस का जो ड्रीम था वो पूरी तरीक से चकना चुर हो चुका था और वो मैनी से नजरे नहीं मिलाना चाहती थी जिसकी बज़से वो मैनी का फोन काट रही थी एक्चलि मैनी उसे लगातार फोन कर रहा था बट वो उसका फोन काट रही थी और जैसे ही वो हस्पिटल से रिच्चार्ज होई तब मैनी उससे मिलने आया जहाँ पर मैनी ने उसके पैरेंट्स नहीं कीजी के पैरेंट्स को भी पटा लिया था पैरिस के ट्रिप में जाने की बज़े से मैं कभी भी बास्केट बॉल नहीं खेल पाया जब भी मैं बास्केट बॉल खेलने का ट्राय करता था तब मुझे हमेशा ऐसा लगता था कि यह बास्केट बॉल मेरा है ही नहीं जब भी मैं कभी कोई मैच जीतता था तब वो सक्सेस मुझे अपना सक्सेस लग जाएगी hazard hazard helper जहाँ पर यह ही तीनों लोग पैरिस के लिये जाते हैं और टब पैरिस में ही इनकी मुलाकत यहाँ पर यह दीनों एक दिन injoy करते हैं और पर उसके बात यह तीनों लोग मतलब मैनी और कि design यह दोनों लोग अभी मन्यू से मिलने जाते हैं, जहाँ पर अभी मन्यू जो था वो एक होटल में इन से मिलता है, और तब किज्जी और मैनी यह दोनों उसके सामने बैठे थे, जहाँ पर किज्जी एकसाइटमेंट में उससे यह पूछती है, कि आखिर अपने उस गाने को इनकंप्लिट क्यों छोड़ा, जिसके बाद अभी मन्यू काफी ज़दा भड़क जाता है, और उन्हें कहाता है, कि लाइफ एक काफी बुरे चीज है, और अगर तुम सुसाइट करते हो, तो यह एक इलिगल है, लेकिन अगर तुम ऐसे ही जीते हो गुट-गुट के, तो फिर एक काफी ज़दा आसान है, और उसे ऐसा तुम्हें लोग दिलदार कहेंगे, लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है, क्योंकि तुम्हारी लाइफ एक बहुत बुरी चीज है, और तुम अपनी लाइफ को जीने जाओगे, तो तुम्हारी लाइफ तुम्हें और भी इकमस्टेंसेस में डालेगी, जिसकी बज़े से तुम्हारे सवाल का यही जवाब है, अगर तुम दोनों में से कोई एक मर गया, तो फिर क्या तुम दोनों प्यार से जी पाओगे, और इसी लाइन से मैनी काफी ज़दा नाराज होता है, और किजी को वहां से लेकर जाता ह है, और तब यह दोनों अपनी ट्रीप, को एंजोय करते है, और इन दोनों के ट्रीप, उपने के बाद वापस इंडिया आते है, त यह वापस अपनी शुटिंग को शुरू करने वाले थे, बट तब तक मैनी किजी को एक बुरी खबर सुनाता है, एक्ठली मैनी जो था, उसे काफी टाइम से cancer था विकार जब किजी को attack आया था cancer का उसी के बाद उसके भी chest में काफी ज़दा pain होने लगा था जिसकी बज़ा से जब उसने P.E.T. scan कराया तब उसे ये बात पता चली कि उसे भी cancer हो चुका है जिसकी बज़ा से वो भी अब थोड़े समय में मरने वाला है अब यहाँ पर किजी इस बात से काफी ज़दा नाखुश थी और तब किजी ये decide करती है कि वो Manny के लिए इस पूरे film को खतम करेगी और इसकी पूरी shooting को भी खतम करेगी जहाँ पर किजी और Manny ये दोनों इस film को खतम करते है और तब किजी जो थी वो काफी ज़दा खुश थी बिकास Manny उसके साथ आखरी समय तक था और तब ही अच्चानक से एक रात किजी को Manny का call आता है जहाँ पर Manny उसे एक ठेटर पर बुलाता है अपर इस ठेटर में अच्चानक से उसे अटक आ चुका था जहाँ पर वो रजनीकान सर की film देख़रा था तब ही उसे अच्चानक से अटक आ चुका था जहाँ पर वो किजी से बार में बात करता है और तब किजी बीच ठेटर में ही उसे hospital ले जाती है जहाँ पर अस्पिटल में थोड़ा टेंग वो spend करता है और अस्पिटल से दिश्चाज होने के बाद वो किजी और अपने दोज जेपी को एक चर्च में बुलाता है जहाँ पर वो यह कहता है कि मैं फ्यूनेरल में तो मैं नहीं रहूँगा अपने फ्यूनेरल में जिसकी बज़े से तुम ही आज मेरा फ्यूनेरल कर दो जहाँ पर जेपी जो था वो ये कहता है कि मैं मैनी से तब मिला था जब मैं 19 साल का था और हम दोनों काफी अच्छे जिगरी बन चुके थे और मैं हमेशा से अपने माबाप से दूर राबट मैनी ने मुझे हमेशा कंसोल के और हमेशा मुझे सपोर्ट डिया जिसकी बज़े से आज मैं मैनी के बज़े से आज मैं जिस मुकाम पे खड़ा हूँ वो सिफ और सिफ मैनी के बज़े से अब यहाँ पर जब किजी की पारी थी तब वो काफी ज़दा रोती है और कहती है कि मैनी ने मुझे जीने का तरीका सिखा है और इसी जीने के तरीके की बज़ा से आज मैं यहाँ तक पहुची हूँ जिसकी बज़ा से मैं मैनी से काफी ज़दा प्यार करती हूँ और उससे प बबरे के पास ही उसे एक लेटर मिलता है जो एक्षिली मैनी ने किजी के लिए लिखा था अब यहाँ पर इस लेटर को पढ़ते वक्षिक काफी ज़र खुश होती है विकास आपर मैनी ने ये लिखा था कि हम जीना जीते के मतलब जनम लेना और मौत लेना यह हमारे उपर न मैनी की याद के लिए उसके जो टाउन के लोग थे उन्होंने एक मैनी के लिए शो रखवाया था जहां पर इस शो में उन्होंने किजी और मैनी का जो पूरा शूटिंग था जो एक्षिली जेपी ने करवाया था उस पूरे शूटिंग के वीडियो को उन्होंने पूरे ट क्रेडिट में ये कहा था कि उस सिंगर भले ही वो बुरा अदमी हो लेकिन मैंने उसे कैसे दो भी करकर इस गाने को पूरा करवाया और ये गान आज तुम्हारी लिए मैंने पूरा करवाया जिसकी बदर से तुम्हें कैसे दो भी करकर उसको गलत साबिक करना पड़ेगा और खुश रहना पड़ेगा और तभी किजी काफी जदा खुश होती है और उसके आखों में खुशी के आस होती है और यही परी ये पूरी फिल्म खतम हो जाती है तो यह थी पूरी स्टोरी दिल बिचारा कि आपको कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा देखो यह इस फिल्म को देखने से पहले मैं आप सभी से यही अनुरोद करूँगा कि इस फिल्म को मतलब इस पूरे वीडियो को देखने से पहले मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सभी इस फिल्म को जरूर एक बार देखे विकास यह फिल्म काफी किया गया है कि सही में मज़ा आ जाती है तो फियर ये फिलिम तो आप ज़रूर बिल्कुल भी मिस्त मत करिएगा सो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई